आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ So a question given is A tennis coach is trying to put together a team for a 4 players for the forthcoming tournament For this 7 players are available Males are ABC and females are W, X, Y, Z So males हमारे पास कौन कौन है A है, B है and C है And again हमारे पास females कौन कौन से है W है, X है, Y है and Z है मैंने ये negative से female और male Positive से represent कर दी अब all players have equal capability At least 2 males will be there in a team So हमारे पास 4 player की जो team होगी ठीक है, in 4 players में ये तो confirm है कि 2 लोग कोई male होंगे ठीक है, ये 2 male होंगे minimum And उसके बाद में हमें next बोला गया है For a team of 4, all players must be able to play with each other सभी को एक दूसरे से खेलना बहुत जरूरी है But यह condition है, we cannot play with W, C cannot play with Z and W cannot play with Y If we selected, Y is rejected, then team will consist of each of the following groups Option है, ABCW, ABCY, ABCX, AW by Z So अब हमें क्या बोला हुआ है, B जो है, वो W के साथ नहीं खेलेगा Okay, B, W के साथ खेलने से क्या मना कर रहा है Then उसके बाद में C जो है, वो Z के साथ खेलने से मना कर रहा है Then W है, वो B के साथ में खेलने से मना कर रहा है और बी जो है वो कहा रहा है कि अगर बी select हो गया तो by reject हो जाएगा तो अब हम क्या है इन चीजों का use करेंगे तो इनका use करेंगे तो बहुत simple सी बात है for example हम क्या करेंगे कि यहाँ पे देखेंगे दिया हुआ है a b c w अगर मैंने a रख दिया and b रख दिया तो यहाँ पे दो positive आ गए c भी positive आ गए तीन positive आ गए पहली condition fulfill हो गई क्या यह first condition है हमारी fulfill हो गई हो गई then यहाँ पे आ गया है w जोगो c के साथ में z है और b के साथ में w अगर b आया तो w नहीं आएगा तो b के साथ में यहाँ पे w आ गया जो की नहीं आना चाहिए था तो हमारा option है गलत हो गया then option b में a, b, c and y अब यहाँ पे a है, b है, c है यह positive है first condition satisfied and उसके साथ में हम देख रहा है y जो गो by को अगर b select हो गया तो by select नहीं होगा so b के साथ में by किस तरीके से आ गया यह भी गलत हो गया then हम देख रहा है a, b, c और x so a यहाँ पे a, b, c प्लस आ गया तीनो तेन उसके साथ में आ गया x देखो x का किसी के साथ कोई bonding है क्या no bonding x is free here so x जब free तो a, b, c के साथ में x आ जाएगा option 3 साही है option d, option d में a के साथ में w, y, z आ रहा है ठीक है देखो यहाँ पे सीधा बोला है w के साथ में by नहीं आएगा इसने बोला है तो यहाँ पे क्या यह भी गलत हो गया तो option 3 हमारा answer हो गया 3 हमारा answer हो गया and यह मैं थोड़ा सा clear कर दूँ से आप लोग देख लेंगे ठीक है, so यह हमारा answer है Classics to 12 से लेके Need IIT GE Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज ही डाउनलोट करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर